Hello friends, this is Gautam Pandey, हाजिर हूँ हमारे नए इनिशिएटिव के साथ जिसका नाम है BACK2SCHOOL। दोस्तों, इस सेगमेंट में फ़िलहाल हम आपके साथ मिडावल हिस्ट्री डिस्कस कर रहे थे और लास्ट वीडियो तक हमने मुगल एम्पायर के फोर्थ रूलर को डिस्कस कर लिया था। याद कीजिए, इससे पहले हमने जहांगीर को देखा था। आज इस वीडियो में हम इसका जो सक्सेसर होगा शाहजहां, उसे डिस्कस करेंगे। शाहजहां जो मुगल एम्पायर का फिफ्थ रूलर है और इसे गोल्डन एरा भी कहा जाता है। जो मुगल एम्पायर पूरा का पूरा था, इसे गोल्डन एरा कहा जाता है शाहजहां के टाइम को। क्यों कहा जाता है, क्यों, कौन कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कॉन्सेप्ट जो एनसीईआरटी में दिए गए हैं, उन्हें हम एक एक करके आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम शाहजहां का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। शाहजहां देखिए, एक्चुअली इसका एक्चुअल नेम नहीं था, शाहजहां इसे टाइटल दिया गया था, लेकिन इसका एक्चुअल नेम खुर्रम था, जिसका बर्थ फिफ्थ जनवरी 1592 को लाहौर में हुआ था। जो करंट का हमारा पाकिस्तान है लाहौर, वहाँ पर हुआ था, क्योंकि उस समय तक तो मुगल एम्पायर पूरा का पूरा अफगानिस्तान वाले एरिया में भी रूल कर रहे थे। और इसकी जो मदर थी वो एक हिंदू फैमिली राजपूत से बिलोंग करती थी, राजपूत फैमिली से, जिनका नाम जगत गोसाई था। ये भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम इसे देख लेते हैं। देखिए, जो जहांगीर का सन्स थे उसमें ये थर्ड नंबर पे था। याद कीजिए, जब हम जहांगीर आपके साथ डिस्कस कर रहे थे तो हमने देखा था इसका सन जो था खुसरो, इसने इसके खिलाफ रिवोल्ट कर दिया था। रिवोल्ट तो ये बाद में खुर्रम भी करता है, लेकिन पहले खुसरो ने रिवोल्ट किया था और इसे सप्रेस करने के लिए जहांगीर ने उसे पनिशमेंट भी दिया था। तो ये थर्ड सन था, ये पॉइंट याद रखने वाली जरूरत है। और ये गद्दी पर कब बैठा, ये हमेशा एक क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए, इसमें बहुत जगह कहीं कहीं डेट में डिफरेंसेज हैं, कहीं कहीं कुछ और डेट दिया गया है, कहीं कुछ और। तो एनसीईआरटी में फोर्टीन फरवरी 1628 दिया गया है, लेकिन इसका टाइम ड्यूरेशन जो है 1627 से ही कंसिडर किया जाता है, क्योंकि 1627 में जहांगीर की डेथ हो गई थी और अपने लाइफ टाइम में ही जहांगीर ने अपना सक्सेसर शाहजहां को डिक्लेयर कर दिया था। तो इसलिए अगर टाइम ड्यूरेशन स्टार्ट कर रहे हैं तो 1627 से 58 तक देखेंगे, लेकिन एक गद्दी पर बैठ रहे हैं 1628 में। इसके जो एरा है, काल है, उसे गोल्डन एरा कहा जाता है, गोल्डन एज कहा जाता है मुगल एम्पायर को। क्यों कहा जाता है उसे एक एक हम इंपॉर्टेंट देखेंगे करके, जो भी फैक्ट होंगे, कॉन्सेप्ट होंगे। साथ ही साथ एक पॉइंट यहाँ पर याद रखने वाली है, किसने शादियाँ तो बहुत की थी, बट इसकी एक शादी हुई थी अंजुमन बानो बेगम से, जो लेटर ऑन मुमताज महल के नाम से जानी जाएंगी। उन्हीं के याद में इन्होंने ताजमहल भी बनवाया था, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। हम जो अंजुमन बानो बेगम जो हमारी हैं, जो लेटर ऑन ताजमहल, मुमताज महल के नाम से जानी जाएंगी। तो आगे कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फैक्ट है, उसे हम देखते हैं। देखिए, जैसा कि इसके फादर या ग्रैंडफादर जितने भी थे, जो लोग एक्सपेंशन पॉलिसी आगे बढ़ा रहे थे, इसने भी अपने टाइम में एक्सपेंशन पॉलिसी को बढ़ाई। याद कीजिए, जब हम जहांगीर के टाइम में डिस्कस कर रहे थे तो हमने क्या कहा था कि ये जो दक्कन वाला एरिया है, इसने जहांगीर ने अपने अंडर कर लिया था। तो ये दक्कन वाला जो एरिया था, इसने अंडर इसी खुर्रम के हेल्प से ही किया था। खुर्रम ने ही जो शाहजहां के नाम से जाना जाएगा, इसकी हेल्प में ही, इसके कमांडरशिप में ही दक्कन वाला एरिया अंडर में आया था मुगलों के। तो इसी टाइम इसे जहांगीर ने शाहजहां की उपाधि दी थी, टाइटल दिया था। तो ऐसे ये खुर्रम शाहजहां के नाम से जाना जाने लगा अब। लेकिन जब इसी ये गद्दी संभालता है, इसके टाइम में फिर से वहाँ पर वो अंडर से उसके मुगलों के एम्पायर से बाहर निकल चुके होते हैं इस टाइम तक। फिर अपने गद्दी संभालते ही ये अहमदनगर वाला जो एरिया है ये इसे फिर से अपने अंडर में कर लेता है। और साथ ही साथ जो गोलकुंडा और बीजापुर, ये दो इंपॉर्टेंट एरिया हैं, इन्हें भी अपने अंडर में कर लेता है। ये तो पॉइंट याद रखने वाली है कि शाहजहां के टाइम में कौन कौन से एरिया इसके अंडर में आ रहे हैं, गोलकुंडा वाला, बीजापुर वाला और अहमदनगर वाला। तो ये तीनों के तीनों अपने अंडर में ये कर लेता है। कैसे करता है, देखिए जो बीजापुर वाला इलाका है, गोलकुंडा वाला, ये तो इसने औरंगजेब की हेल्प से किया था। औरंगजेब जो बाद में इसका सक्सेसर होगा और रूल करेगा मुगल एम्पायर पर, तो उसे हम मुगल अगले वीडियो में देखेंगे जब भी इसका साथ टाइम आता है। तो आगे देखते हैं, देखिए शाहजहां को मेन इंपॉर्टेंट इसके जो आर्किटेक्चर काम है उसके लिए याद किया जाता है। हमने पहले भी आपसे कहा था कि गोल्डन एरा अगर कहेंगे, गोल्डन टाइम कहेंगे आर्किटेक्चर का, तो वो शाहजहां के टाइम को कहा जाता है। लेकिन अगर पेंटिंग वाला गोल्डन एरा कहेंगे तो वो जहांगीर के टाइम को कहा जाएगा, जो हमने जहांगीर वाले वीडियो में आपसे डिस्कस भी किया था। क्यों कहा जाता था इसे देख लेते हैं एक एक पॉइंट देख के करके। देखिए जो हॉल में एक पर्टिकुलर एरिया होता था जहाँ पर कि कोर्ट लगता था, दरबार लगता था, जिसे हिंदी में कि दरबार कहते हैं। वहाँ पर कुछ एरिया ऐसे होते थे जिन्हें diwan-i khas और diwan-i am में डिवाइड किया जाता था। diwan-i khas नाम से ही है जहाँ कुछ खास लोग बैठेंगे, और diwan-i am जहाँ पे सिर्फ आम जनता या जनसामान्य लोग बैठेंगे। और ये कैसी एरिया होती थी, एक पर्टिकुलर खुले से आंगन में एक ऐसा बीच में एक जगह बनाया जाता था जिसमें फोर्टी पिलर्स होते थे, इसलिए इसे चिहिल सुतून के नाम से भी जाना जाता था। चिहिल सुतून का मतलब फोर्टी पिलर से जो बना हुआ बिल्डिंग था। तो ये पॉइंट हमेशा याद रखना होगा कि जो diwan-i am और diwan-i khas है उसमें कितने पिलर होते थे, फोर्टी पिलर होते थे, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता था, चिहिल सुतून। तो चिहिल सुतून से अगर वर्ड आता है कभी भी, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आता है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। चिहिल सुतून ही हमारा diwan-i am या diwan-i khas का जो एरिया होगा उसे कहा जाएगा। क्यों कहा जाएगा, क्योंकि इसमें फोर्टी पिलर्स होते थे। आप करंट में देख सकते हैं ये जो एरिया है इसमें फोर्टी, एक इंटरनल देखेंगे तो चारों तरफ से मिला के फोर्टी पिलर्स थे, और इंटरनल में ऐसी पिलरिंग बनी होती थी और इसी में राजा अपना दरबार लगाते थे। आगे देखते हैं, देखिए जो दरबार जहाँ पे लगता था वहाँ पे राजा का पर्टिकुलर एक ऐसे ऊंचे जगह पे गद्दी लगाई जाती थी, आसन लगाई जाती थी जहाँ पर उनका सिंहासन होता था, वहीं पे राजा बैठते थे। इसे क्या कहा जाता था, इसे देखते हैं।
इसे कहा जाता था किबला। किबला अगर आप मुस्लिम धर्म से बिलोंग करते हैं या इस्लाम धर्म को समझते हैं तो आप समझ सकते हैं, किबला वो एरिया होता है जिस टाइप को फेस करके मुस्लिम जो भी प्रेयर, अपना प्रेयर करते हैं, जिसे हम नमाज अदा करना कहते हैं। तो इससे कॉन्सेप्ट बनता है कि राजा जहाँ ऊंचे स्थान पर बैठते थे उसी साइड जनता फेस करके उनकी तरफ बैठती थी। ये कॉन्सेप्ट निकल कर आता था कि राजा जो है किंग है, जो रिप्रेजेंटेटिव है गॉड के। तो यहाँ से एक कॉन्सेप्ट आया, ने आपको गॉड नहीं कहा लेकिन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड जरूर कहा है हिस्टोरियन ने, किसे, शाहजहां को। तो ये पॉइंट यहाँ समझने वाली है। साथ ही आप देखेंगे जितने भी जो हॉल होते थे, दरबार होते थे, वो जो मॉस्क्यू होता है हमारा, मस्जिद होता है, उसके टाइप से बेस्ड होते थे। साथ ही साथ ये जो पर्टिकुलर ऊंचे स्थान पर जहाँ पर शाह जो भी किंग थे उनकी जो गद्दी लगती थी, जो आसन लगता था या सिंहासन जिसे थ्रोन कहेंगे लगती थी, उसके पीछे एक पेंटिंग होती थी जो पेट्रादुआ फॉर्म में होती थी। ये पेट्रादुआ क्या है इसे समझ लेते हैं जरा। पेट्रादुआ देखिए ऐसा आर्ट है, एक फॉर्म है जिसमें जो मार्बल होता है, मान लीजिए एक मार्बल है, इसके ऊपर मार्बल से ही कटिंग कर करके चिपकाई जाती है। वो इतनी अच्छी तरह से चिपकाई जाती है कि ऐसा लगता है जैसे ये कोई पेंटिंग की गई हो। तो ये पर्टिकुलर पेंटिंग नहीं होती है, बट आर्ट ऑफ फॉर्म ऐसा है कि सिर्फ इसमें पत्थरों को ही काट के चिपकाया जाता है। तो यही सेम जो शाहजहां का diwan-i-am में, diwan-i khas में जो गद्दी लगाई जाती, सिंहासन लगाया जाता था, वहाँ इसके सिंहासन के जस्ट पीछे वाले एरिया में देखिए आप इस फोटो में देख सकते हैं कि यहाँ पर पेट्रादुआ फॉर्म में पेंटिंग होती थी या जो नक्काशी बनाई जाती थी। और इसमें यूनानी देवता जो ग्रीक गॉड थे ऑर्फियस, इन्हें दिखाया गया है। कि अगर कभी कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आता है कि पेट्राडुआ फॉर्म कहाँ यूज किया गया है, तो हम देख सकते हैं कि जो थ्रोन है, गद्दी है, उसके पिछले वाले हिस्से पर हर जगह बनाई जाती थी। ये चाहे आगरा के किले में हो या दिल्ली के किले में हो, हर जगह ये फॉर्म देखने को मिलता है शाहजहां के टाइम में। कहा जाता है कि ऑर्फियस की जो पेंटिंग होती थी उसे वीणा बजाते हुए, लूट बजाते हुए दिखाया गया है, और वो इतने अच्छे तरीके से लूट बजाते थे कि जो भी जानवर या पक्षी जो भी आउट ऑफ कंट्रोल होते थे वो पूरी तरह से कंट्रोल हो जाते थे। इन सेंस की कहा जाता है कि ये एक फॉर्म था, ऐसा दिखाने की कोशिश की गई कि जब राजा न्याय कर रहा होता है तो वो गॉड को रिप्रेजेंट कर रहा है एक तरफ, और साथ ही साथ वो इतना काम और कूल है कि उसके सामने जितने भी समस्याएं परेशानियां आएंगी वो उन्हें शांति कर देगा, समाधान कर देगा। तो यहाँ पे ये पॉइंट याद रखना बहुत ज़रूरी है कि पेट्रा दुआ कहाँ पे दिख रहा है, तो राजा के सिंहासन के पीछे, और साथ ही साथ कहाँ कहाँ दिखा गया है, तो diwan-i-am, diwan-i khas में जो भी गद्दी बनाई गई है थ्रोन के पीछे वाले एरिया में दिखाया गया। आगे हम देखते हैं, देखिए, शाहजहां जब गद्दी पर बैठा तो उसने राज करना, जो रूल करना स्टार्ट किया था वो आगरा से किया था। स्टार्टिंग इनिशियल फ़ील्ड में वो आगरा में रूल कर रहा था, वहीं से अपनी उसकी कैपिटल भी थी। उस समय जितने भी नोबल्स होते थे, अमीर लोग होते थे, या किंग का जो खुद का जो उनका हाउस होता था, जो महल होता था, वो यमुना रिवर के आसपास ही बनता था। दोनों साइड में आप देखेंगे एनसीईआरटी में इस बाकायदा फोटो बना के दिखाया गया है। तो इससे क्या होता था कि जो शाहजहां थे उन्हें ये लगता था कि किंग और जो नोबल है उनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंसेज नहीं है। क्यों? क्योंकि सबके घर नदी के दोनों साइड ही बनाए गए। तो इसी को दूर करने के लिए इसने क्या किया कि दिल्ली में आकर शाहजहांबाद एक सिटी बनाई यमुना रिवर के राइट साइड में, यमुना रिवर के शाहजहांबाद सिटी बनाई, और ये जो डिफरेंसेज था इसे दूर करने की कोशिश की। कहा जाता है कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो इसका दारा शिकोह उसकी ही महल बनी थी और किसी का महल नहीं बना था। तो यहाँ पे एक जो डिफरेंसेज थे उसे दूर करने की कोशिश की गई। और साथ ही साथ जो यमुना रिवर के आसपास वाला जो एरिया था, यहाँ पर एक चार बाग कॉन्सेप्ट दिखता था। याद कीजिए, हमने पहले भी डिस्कस किया था आपके साथ, जहांगीर के टाइम में भी चार बाग वाला सिस्टम किसने इंट्रोड्यूस किया था, ये भी पॉइंट याद रखने वाली है कि हमने बाबर वाले टाइम में डिस्कस किया था कि चार बाग किसने इंट्रोड्यूस किया, तो बाबर ने। तो चार बाग क्या है जरा इसे समझ लेते हैं। देखिए, मान लीजिए कि ये एक गार्डन है, ये एक गार्डन है, ये एक गार्डन है और ये एक गार्डन है। आसपास ये चारों गार्डन हैं, उन्हें एक पर्टिकुलर बाउंड्री से कवर कर दिया जाता था और बीच में कनाल वगैरह बना दिए जाते थे। तो ये क्या हुआ, एक ही गार्डन के अंदर फोर गार्डन हो जाते थे। इसी जो शैली थी इसे चार बाग शैली कही जाती थी। और जो यमुना रिवर के सामने जो बनी हुई थी चार बाग सिस्टम आगरा में, उसे हिस्टोरियन ने रिवर फ्रंट गार्डन भी कहा है। तो अगर रिवर फ्रंट गार्डन से कभी क्वेश्चन आता है, पूछा जाता है कि रिवर रिवर फ्रंट गार्डन किसे कहा गया है, तो चार बाग गार्डन को ही कहा गया है। ये याद रखने वाली बात है, कॉन्सेप्ट वाली समझने वाली बात है। देखिए दोस्तों, इस चैप्टर में या एनसीईआरटी में शाहजहां से रिलेटेड बहुत सारे कॉन्सेप्ट दिए गए हैं। तो मेन उसका जो फोकस था वो आर्किटेक्चर पे था, तो इस सेक्शन में हमने थोड़ा सा डिस्कस किया है। बाकी अगले वीडियो में हम पूरा का पूरा आर्किटेक्चर पे और जो भी इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट या कॉन्सेप्ट होंगे उस पर डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.